नमस्कार आप देखो है देश का नमबर वन हिंदी न्यूस चानल न्यूस एटिन इंडिया और मैं हूँ आपके साथ अनुपमाज़ा शुरुआत करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ उत्तर 24 परगना में इडी की वेट के बाद सब्वेदर्शी संदेश खाली की घटना को लेकर 3 FIR दर्ज की गई है तो देखिए दरसल ये वो FIR दर्ज की गई है जो कल घटना हुई थी यानि कि इडी की टीम पर जिस तरीके से हमला किया गया था पहली FIR ED की तरफ से दर्ज कराई गई है जिसमें ED की रेड और उस पर कोई हमलों का जिकर है जबकि दूसरी FIR मीडिया पर कोई हमलों को लेकर है कल हमने आपको तस्वीर दिखाई थी न्यूज ए टीन बांगला के रिपोर्टर और कैमरामेन किस तरीके से घायल कोई थे औ जाने कि कल जो घटना हुई थी उस पर तीन FIR जो है दर्ज की जा चुके और यह सबसे बड़ी खबर इस वक्त की है लेकिन बंगाल में बवाल पर जो तीन FIR दर्ज की गई है वो तीन अलग-अलग पक्षों की तरफ से दर्ज कराई गई है देखे इसमें सबसे पहला पक् सुरक्षा कर्मी को भी जो है खलकी बहुत चोटे आई थी दूसरी FIR की बात करें तो मीडिया कर्मियों पर हमले को लेकर पुलिस ने दर्ज की है जिस तरीके से हमने आपको बता था न्यूस 18 बागला की जो टीम है कल वो किस तरीके से घायल कुई हमारे कैमरमेन और हमारे पर हमला किया गया गाड़ियों में तोड़ पोड़ की गई और तीसरी FIR जो है शाजा शेक के सुरक्षा कर्मियों ने दर्ज कराई है जिसमें शेक के कैमपस में ED की टीम पर जबरन गुसने का आरूप है यानि कि ये FIR जो है वो शाजा शेक की तरह से कराए गए जिसमें इस बात के लिए कहा गया है कि रेड के दौरान जबरदस्ती जो है वो ED की टीम उनके कैमपस में गुसी उसके बाद जबरन गुसने का आरूप इस पूरे FIR में लिखा गया है और एक दिन पहले उत्तर 24 परगना में चापा मारने गई ED की टीम पर अटैक हुआ था ED की टीम ने उत्तर 24 परगना में दो जगों पर चापे मारी की थी ED की पहली टीम बंगाउ नगरपालिका के पूर्व चेर्मेन शंकर आद्या के ससुराल पहुँची थी जिसे ED की टीम ने चापे के बाद गिरफतार किया शंकर आद्या की गिरफतारी की दोरान उनके समर्थकों ने हंगामा किया और ED की टीम पर हमला किया ED की टीम जो दूसरी थी वो संदेश खाली पहुँची जहां साजहां शेक की घर चापा मारा जाना था जहां ED की टीम पर अटैक हुआ और इस हमले में ED की अधिकारी और साथ-साथ CRPF के जबान गायल हो गए तो देखे कल ये पूरी घटना जो थी वो किस तरीके से हुई है तो वही बिंगॉल में ED के अक्षिन के बीच TMC के नेता शाजहां शेक ने केंद्री एजेंसी ED और CBI को धमकी दी है शाजहां शेक ने कहा कि ED और CBI उनका बाल भी बाका नहीं कर सकती कल शाजहां शेक के ठकाने पर ED की टीम ने रेड डाली थी और रेड डालने जब वहां पहुँची तो ED की टीम पर शाजहां शेक के समटकों ने अटैक कर दिया हमला बोल दिया और अब शाजहाशेक का जो वीडियो सामने आया है उसमें वो खुले आम ED और CBI को धमकी देते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये आपको उस वक्त की तस्मीर दिखा रहे हैं जब शाजहाशेक के घर पर ED पहुची थी छापे मारी करने के लिए और उस दौरान वहाँ पर भीड इकटा हो गई और भीड ने CRPF जवानों और ED के साथ हाथ अपाई की। जब शाजहाशेक के घर पर पहुची थी ED छापे मारी के लिए और वहाँ पर एक साथ 800-1000 के करीब लोग पहुच गया उन्होंने देखे किस तरीके से इट मार कर ना सिर्व ED की गाडियां तोड़ दी बलकि CRPF के जवानों को बुरी तरीके से घायल भी कर दिया। आज शुदू तोड़ पुजी आवादर पुजी होलो मानुशे राशीर बाद और और पुजी होलो कि CBI यारेडी CBI ED वादे शादरे बाल पुजी दालाले कान खुले दुरे ने सुदू आमरा मानुब वादा देखाए कि आपने संदिश के लिर मानुश चैलेंज कोरे बुलची आपने सब स्वाई संदिश आए तो शाजाशे को आप सुन रहे थे सीधे तोर पर कह रहे हैं CBI हो या ED मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकती है और हुआ भी कल कुछ ऐसा ही कर जब ED की टीम पहुची तो आकिर किस तरीके से पत्थर बाजी की गई यह तस्वीरे देखें यह तस्वीरे इस बात को बताती है कि बंगाल में किस तरीके की कानून विवस्ता जो है फिलाल चल रही है यहाँ पर ED की अधिकारी मौजूद है और यह EAT आप देख पार है पूरी तरीके से जो EAT होती है वो किस तरीके से गाड़ी पर फेकी गई आप ऐसे में समझे कितनी दूर से यह EAT फेकी गई इसका मतलब है कि जो लोग वहाँ पर मौजूद थे जाहिर सी बात है कि उनको गंबीर चोटे लग सकती थी यह Red Circle में आपको दिखा रहे है यह सुरक्षा बल आपको यहाँ पर नजर आ रहे है ED की टीम जो है वहाँ पर मौजूद थी और बकाइदा EAT का अग्दा जिसे कहा जाता है वो फेका गया गाड़ी के उपर और कुछ ऐसी तस्वीरे यह तो सर्फ एक तस्वीरे जो कैमरे में कैप्चर हुई है ऐसी कई तस्वीरे निकल कर सामने आई है कि EAT और पत्थरबाजी जो है वो की गई थे और जिस वज़ा से बताया है जो है कि कई लोग वहाँ पर घायल गुए कई मीडिया कर्मी जो है वो घायल गुए लेकिन आपको पहले यह बता देते हैं क्या कि यह पूरा मामला जो है क्या है और ED ने TMC नेताओ पर आके क्यों शिकंजा कस्तने के शिरुवात कर दी है इसके शिरुवात कहा से हुए यह आपको बताते हैं ग्राफिक्स वाल के जरी समझने की कोशिश कीजिए देखे जिसके बाद TMC के नेता आग बबूला हो गए जिसके तस्वीर हम लगातार देख रहे हैं दो दिरों से ED की दूसरी टीम ने शाजा शेक के घर पर च्छापा मारा जिसके बाद अब तीन F.I.R. जो है वो दर्च की जा चुकी है शंकर और शाजा दोनों पूर्व TMC नेता हैं और अब दोनों के उपर जो है ED की टीम लगातार शिकंजा कस रही है ED ने चापे मारी के बाद TMC नेता है शंकर आध्या को गिरफतार कर लिया है हाला कि गिरफतारी आज हुई है वहाँ पर भी हमने देखा कि आखिर किस तरीके से पत्थरबाजी हुई शाजा शेक के घर पहुची ED की टीम पर हमला किया गया पत्थरबाजी में ED और CRPF के जवान जो है वो घायल पर जो तस्वीर हम आपको देखा रहे थे क्याकिर इटे जो है वो किस तरीके से फेकी गई जिसके बाद से अब भारतिया जनता पार्टी लगातार लोकतंत्र को लेकर हमलावर हो गई है और इसी वज़ा से पश्चिम मंगाल की राजमिती जो है वो गरमा गई है भारतिया जनता पार्टी बेहद आकरमक है बंगाल बीजेपी अद्देक्ष ने तो ग्री मंत्रे अमिट शा को पत्र लेकर इस मामले की एनाईय से जांच कराने की मांग कर डाली है और केंद्र सरकार से लेकर बीजेपी नेता ममता बेनर जी पर बरस पड़े है इसका जवाब ममता जी को देना चाहिए और तथा का इंडिया के लोगो देना चाहिए मोदी जी ने साफ कहा है कि शचाल लोगे खि़िलाफ करवाई होगी तो गर करवाई होती है तो क्या उन लोगो मारा जाएगा पीटा जाएगा जो कॉरॉप्शन हुआ है इस कॉरॉप्शन में बहुत सारे तिनमुल नेता के नाम है और जिस तरिके फिर ने एरेस्ट किया गया ऐसा एरेस्ट आउर गी किया जाए ऐसा नहीं है जो लगता है आम देखने के बाद जो मेजिया रिपोर्ट बगर आते हैं तो उसे पूरा क्ल है कि तिनमुल कॉंग्रिस के हर जिले मैं से नेता है जो नेता पैसा खाया है और पैसा खाके कॉरॉप्शन के चार्ड जिस उनके उपर है तो आगे आने वह समय इंडिश्टिकिशन में अगर वो सह जोग नहीं करते तो उनको एरेस्ट करना पर एक तरह है तो बीजेपी न नेताओं का साफ तोर पर कहना है कि आकर मंता बैनर जी चुप क्यों है क्यों उनकी तरफ से नहीं बताया जारा कि आकर किस तरीके की कानून वगस्ता जो है फिलाल पश्रिम मंगाल में है लेकिन बीजेपी नेता सिशीर बाजोरिया ने टीमसी नेता शाजाशे के बांगला आड्यों को पकड़ने के लिए पहुँचे तो फिर एडी पर हमला हुआ देखिए यसे क्या जो हम देखे हैं कल उसे एक चीज साफ हो जाता है कि पस्चिम मंगाल खास करके वो इलाका जो सिमांत पर है वो हमारे देश का क्या हिस्सा है क्या भाजयपार नहीं चाहता है कि यहा की जो स्थिति हो गई है शायद इन के अलावा कोई चारा नहीं है की क्यों एडी की टीम जानकारी देकर नहीं आती से हसी आता है इसे दिखता है इनका बच्पना आपको जानकारी देखे कोई investigative agency जाएगा एक नमबर दूसरा उसकाई की तो जरूर आप चोरी किये हो आपका चोरी पकड़ने जा रहा है तो आपको तो बुरा लगे गई